हेलो नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है अजय कुमार साहनी और आप सभी लोगों का स्वागत है मेरे इस YouTube चैनल Sahani Construction में। तो आज के वीडियो में फ्रेंड डिस्कस करने वाले how to calculate cost of waterproofing in 1000 square feet area, ठीक है ना। यदि आप वाटर प्रूफिंग करवाते हैं अपने बाथरूम में, ठीक है ना, टेरिस एरिया पे या टॉप फ्लोर पे, जहाँ पे भी आपका जो है पानी का जो है सोर्स बहुत ज़्यादा होता है, वहाँ पर हमें जो है नॉर्मली वाटर प्रूफिंग करवाना पड़ता है, राइट। तो इसके हम कॉस्ट के बारे में डिटेल में बात करने वाले हैं, तो प्लीज़ वीडियो को बड़े ध्यान से लास्ट तक देखते रहिए ताकि सभी चीज़ें आपको सही तरीके से पता लग पाए। और यदि आपने हमारा चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो नीचे दिए गए रेड बटन पर क्लिक करके हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और साथ में एक बेल आइकन दिखता होगा उस पर क्लिक करके हमारे चैनल के नोटिफिकेशन को भी ऑन कर लें। इसे पिछले वीडियो मैंने डिस्कस किया था कि अपने आप यदि अपने घरों में वाटर प्रूफिंग नहीं कराए हैं तो उसकी वजह से आपके घर में कौन-कौन सी प्रॉब्लम आ सकती है, ठीक है, इसका मेजर इफेक्ट क्या-क्या है, इसका बचाव क्या-क्या है और आप किस तरीके से मेथड का यूज़ करके अपने घर में वाटर प्रूफिंग करवा सकते हो। तो सारी बातें मैंने पिछले वीडियो में बताई थी, तो जिन लोगों ने वीडियो नहीं देखी है ऊपर आई बटन पर क्लिक करके उस वीडियो को जाकर देख सकते हैं। तो आज हम बात करने वाले सिंपल कॉस्ट के ऊपर। आप सिंपल मान के चलिए आपकी कोई भी वॉल है या फ्लोर है या टेरिस एरिया, जो भी आप समझना चाहते हैं समझ सकते हैं। मैंने एक एग्जांपल लिया हुआ है। लेंथ आपकी जो है 40 फीट है, राइट, और विड्थ आपकी जो है 25 फीट है। तो यदि आप इसका स्क्वायर फीट एरिया निकालना चाहते हैं तो लेंथ इंटू विड्थ हो जाता है, तो ये आपका जो है 1000 स्क्वायर फीट मेरा यहाँ पर एरिया निकल के आ जाता है, राइट। तो इसमें देखिए दो टाइप का कॉस्ट आपका लगने वाला है। एक तो मटेरियल कॉस्ट जो भी आप खरीद के लेकर आएंगे दुकान से, राइट, और दूसरा है जो आप जिस लेबर से कोटिंग आप अप्लाई करवाएंगे, एक लेबर कॉस्ट। तो दो टाइप का कॉस्ट है, इन दोनों कॉस्ट के बारे में डिटेल में हम बातें कर लेते हैं। मटेरियल में आपका जो आएगा वो एक तो आपका केमिकल कॉस्ट आएगा, ठीक है, जो भी आपने वाटर प्रूफिंग के लिए जो केमिकल आप यूज़ करने वाले हैं वो, और दूसरा आपका सीमेंट, और तीसरा आपका जो है सैंड। ये तीन आइटम जो है आपको यहाँ पर लेकर आना पड़ेगा, राइट, मटेरियल के लिए, ठीक है ना। तो अभी बात करते हैं हम केमिकल कॉस्ट कितना आने वाला है। देखिए जो हमारे पास केमिकल है, केमिकल हमारे पास देखिए फेयरमेट कंपनी का जो हम लोग केमिकल यहाँ पर यूज़ कर रहे हैं, ठीक है ना, और यहाँ पर जो इसमें जो लोग फेयर क्रिएट केमिकल यूज़ कर रहे हैं एस बी एल, ठीक है ना, और रिपेयर के लिए यूज़ कर रहे हैं आर एम डब्ल्यू एल एस। तो दो टाइप का यहाँ पर केमिकल आता है, ठीक है ना। तो यहाँ पर आपको मैं बता दूं जो एक लीटर जो केमिकल जब आप कोटिंग करते हैं तो वो आपका अप्रॉक्सीमेट 25 स्क्वायर Feet Area जो है आपका कवर कर लेता है। एक लीटर जो है केमिकल आपका 25 Square Feet Area आपका कवर कर लेता है। तो एक स्क्वायर फीट में यदि आप देखना चाहते हैं कि कितना मेरा केमिकल लगने वाला, सिंपल एक डिवाइड बाई 25 लीटर हो जाएगा। और आपको निकालना है थाउजेंड स्क्वायर फीट में कितना केमिकल लगने वाला है, तो सिंपली आप थाउजेंड को यदि मल्टीप्लाई करते हैं वन डिवाइड बाई 25 से, तो यहाँ पर आपका जो निकल के आता है चालीस लीटर। यानी हमें यहाँ से ये पता लग जाता है कि आपका one thousand square feet area में चालीस लीटर आपका जो है यहाँ पर केमिकल का जो है खर्चा आने वाला है। यानी कि आपको एक हज़ार स्क्वायर फीट आपको केमिकल लगाना है, ठीक है ना, तो वहाँ पर आपको चालीस लीटर लगाना पड़ेगा। डबल कोट का खर्चा है, ठीक है ना, डबल कोट यहाँ पर लगाना होता है। तो एक लीटर के यदि आप खर्चा देखेंगे नॉर्मली तो वो एक सौ पचास रुपये है। तो हमें चालीस लीटर की रिक्वायरमेंट है, तो चालीस इंटू एक सौ पचास आपका छः हज़ार रुपये का आपका नॉर्मल केमिकल का खर्चा यहाँ पर आ जाता है, राइट। छः हज़ार आपका केमिकल खर्चा आ जाता है। नंबर दो पे हम बात करते हैं सीमेंट के कॉस्ट के बारे में। सीमेंट देखिए यहाँ पर एक लीटर में आपका जो है डेढ़ के जी का खर्चा, यानी कि आप एक लीटर जब सीमेंट सॉरी एक लीटर जब केमिकल आप यूज़ करेंगे तो उसमें आपको डेढ़ के जी जो है सीमेंट आपको मिक्स करना होता है। तो आपको जो है एक हज़ार को कवर करने के लिए चालीस लीटर केमिकल की रिक्वायरमेंट है। तो यानी कि टोटल यदि हम सीमेंट की बात करें तो चालीस लीटर केमिकल में आपका चालीस इंटू डेढ़ के जी सीमेंट, यानी कि आपका सिक्सटी के जी आपका जो है यहाँ पर सीमेंट लगने वाला है। और यहाँ पे देखिए प्लस पाँच के जी मैंने एक्स्ट्रा लिया हुआ है, क्यों? क्योंकि देखिए कोटिंग करने से पहले क्या होता है, स्टेप में बताता हूँ आपको कैसे कैसे होता है। सबसे पहला स्टेप होता है कि आप प्रॉपर तरीके से जो भी सरफेस है उसको आप क्लीन करेंगे। क्लीन करने के बाद उसको अच्छे तरीके से आप उसको वॉश करेंगे, ठीक है, जो भी उसकी मिट्टी वगैरह क्ले पार्टिकल्स हैं उसको क्लीन करेंगे, अच्छे से वॉश करेंगे। उसके बाद कहीं आपको वॉइड दिख रहा है, कहीं आपको थोड़ा खड्डा दिख रहा है, या कहीं आपको ब्रेक ब्रेकेज दिख रहा है, कहीं ज्वाइंट ज़्यादा गहरा दिख रहा है, कहीं ग्रूव ज़्यादा गहरा दिख रहा है, तो वहाँ पर आप जो है आपको आर एम डब्ल्यू, क्या R M W L S जो केमिकल होता है उसको मिस मिक्स करके आपको जो है सीमेंट के साथ उसमें आपको जिस तरीके से मोटा टाइप का बना के आपको जो उसे रिपेयर करना पड़ेगा। तो इसलिए मैंने यहाँ पर रिपेयरिंग के लिए एस्टिमेट मैंने फाइव के जी ले लिया। इसमें आप जो है सैंड भी मिलाएंगे और केमिकल को मिला के आप यहाँ पर रिपेयर कर सकते हैं, ठीक है। ये मेरा लगभग आपका सिक्सटी फाइव के जी सीमेंट खर्चा आने वाला है और इसे आप बैग में कन्वर्ट करेंगे तो वन पॉइंट थ्री बैग यहाँ पर टोटल यहाँ पर सीमेंट लग जाता है। और एक बैग का आपको यदि आप रेट करेंगे प्रेजेंट टाइम पे तो चार सौ रुपये का जो है एक बैग यहाँ पर आपको मिल रहा है कॉस्ट जो है। एक पॉइंट तीन बैग का यदि आप खर्चा निकालेंगे तो एक पॉइंट तीन इंटू में चार सौ, तो लगभग आपका पाँच सौ बीस रुपये आपका खर्चा लग जाता है सीमेंट के ऊपर।
और उसके बाद मैं बात करता हूँ सैंड की। तो सैंड आप हमको जो सिंपल रिपेयर पर्पस के लिए चाहिए कि जो वन थाउज़ेंड स्क्वायर फीट जो जो सरफेस है वो आप जो वॉइड्स वगैरह हैं उसको फिल करने के लिए, तो वो डिपेंड करता है कि सरफेस कैसा है। यदि सरफेस ऑलरेडी स्मूथ है तो वहाँ पर आपको बहुत ज़्यादा रिपेयरिंग में खर्चा नहीं आने वाला है। बट ये सरफेस ज़्यादा ही कुछ टूटा है, बहुत ज़्यादा वॉइड है, तो वहाँ पर थोड़ा सा रिपेयरिंग का खर्चा बढ़ जाता है। तो यहाँ पर देखिए मैंने 20 सी एफ टी जो है 1000 स्क्वायर फीट में मैंने ले लिया है कि मेरे पास जो है 20 सी एफ टी जो है यहाँ पर रेता लगने वाला रिपेयरिंग के लिए। और एक सी एफ टी की बात करें सैंड के खर्चे की तो पच्चीस रुपये है। तो बीस सी एफ टी का हो जाएगा सिंपल पाँच सौ रुपये का आपका जो यहाँ पर सैंड लगने वाला है, वन थाउजेंड सिंपल मैं वन थाउजेंड की बात कर रहा हूँ यहाँ पर, राइट। और यदि मैं टोटल मटेरियल कॉस्ट की बात करूँ तो केमिकल कॉस्ट भी आ गया, सीमेंट कॉस्ट भी आ गया और सैंड कॉस्ट भी आ गया, राइट। तो इसको यदि टोटल करेंगे तो सात हज़ार बीस रुपये आपका जो है ये आपका मटेरियल पे जो है लगने वाला है, राइट। और इसके बाद हम बात कर लेते हैं लेबर कॉस्ट के ऊपर। तो एक स्क्वायर फीट का जो लेबर कॉस्ट लगता है वो रुपये पाँच रुपये लगता है, राइट। तो आपको एक हज़ार Square Feet Area को कवर करना है तो एक हज़ार को आपको मल्टीप्लाई करना पड़ेगा पाँच से, तो लगभग आपका पाँच हज़ार रुपये जो है लेबर कॉस्ट यहाँ पर आपका लग जाएगा, ठीक है ना। लेबर कॉस्ट पाँच हज़ार रुपये लग जाएगा। यहाँ पर हम टोटल कॉस्ट निकालें तो material cost plus labour cost, तो यहाँ पर सात हज़ार बीस प्लस पाँच हज़ार, तो बारह हज़ार बीस रुपये आपका जो है टोटल खर्चा आता है एक हज़ार स्क्वायर फुट एरिया को वाटर प्रूफिंग करवाने के लिए, राइट। यदि हम एक फ्लक्चुएट हो सकता है ये रेट यदि आप अपने घर में करवाते हैं, क्योंकि वो डिपेंड करता है कि किस तरीके से आपका जो घर बना हुआ है वो उसके सरफेस पे भी डिपेंड करता है, क्योंकि यदि सरफेस आपका बहुत ही ज़्यादा रफ हुआ या सरफेस आपका बहुत ही ज़्यादा वॉइड हुआ तो वहाँ पर केमिकल की कोटिंग जो है वहाँ पर थोड़ी सी बढ़ सकती है, राइट। और उसमें रिपेयरिंग खर्चा, सैंड खर्चा भी बढ़ सकता है, सीमेंट कॉस्ट भी बढ़ सकता है। तो ये थोड़ा बहुत जो है वेरी करता है, सरफेस के ऊपर डिपेंड करता है, राइट। तो यहाँ पर जो मेरा एवरेज कॉस्ट है यहाँ पर आप देख सकते हैं एक हज़ार स्क्वायर फीट को कवर करने के लिए बारह हज़ार बीस रुपये का यहाँ पर खर्चा जो है यहाँ पर आने वाला है, ठीक है ना। तो आज के वीडियो के अपडेट फ्रेंड यही था और मुझे उम्मीद है ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। यदि वीडियो पसंद आ रहा है वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और अपने फ्रेंड के साथ व्हाट्सएप के थ्रू भी शेयर करें। और यदि हमारे साथ अभी तक नहीं जुड़े हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें। तो ये वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you for watching. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो, तब तक के लिए बाय।